Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे class 8 का maths NCERT chapter number 11 mensuration exercise 11.1 का question number first. Question number first है हमारे पास, a square and a rectangular field with measurement as given in the figure have the same perimeter, which field has a larger area. देखिए यहाँ पर अपने को फील्ड दिए हुए हैं और ये फील्ड आपका स्क्वायर शेप में है और ये वाला फील्ड आपका rectangular शेप में है और यहाँ पर आपको दिया हुआ है 60 मीटर, जो कि क्या है हमारा एक साइड दिया हुआ है आपको स्क्वायर का, और यहाँ पर लेंथ दी हुई है फील्ड की 80 मीटर जो कि रेक्टेंगल है। क्लियर है? तो यहाँ पर अपने को क्या करना है कि आपको बताना है कि किसका एरिया ज़्यादा है, क्या है, किसका एरिया आपका ज़्यादा है इन दोनों में से। तो एरिया कैलकुलेट करना है सिंपली इन दोनों का, और इन दोनों का जब आप एरिया कैलकुलेट करोगे उसके बाद में आपको कंपैरिजन करना है कि किसका एरिया ज़्यादा है, स्क्वायर फील्ड का या rectangular field का। अब यहाँ पर देखिए क्या स्ट्रेटजी लगाएंगे हम। यहाँ पर आपको दे रखा है कि इसका perimeter और इसका perimeter दोनों का इक्विवेलेंट है। अब मुझे एक बात बताइए कि यहाँ पर अगर perimeter इक्विवेलेंट दिया हुआ है तो इसका आप क्या perimeter फाइंड कर सकते हो? अगर मैं आपसे पूछता हूँ इस जो rectangular field है इसका आप एरिया फाइंड कर सकते, perimeter फाइंड कर सकते हो? नहीं फाइंड कर सकते हो। क्यों नहीं फाइंड कर सकते हो? देखो यहाँ पर लेंथ 80 मीटर दी हुई है, लेकिन ब्रेड्थ जरूरी है क्या 80 मीटर होगी? नहीं। क्यों? क्योंकि अगर ब्रेड्थ हमारी 80 हो गई इसका मतलब है कि ये तो स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि आपको पता है कि रेक्टेंगल जो होता है उसके अंदर लेंथ और ब्रेड्थ दोनों डिफरेंट होती है। क्लियर है? और स्क्वायर शेप्स के अंदर हमारी लेंथ और ब्रेड्थ इक्विवेलेंट होती है, मतलब all sides are equal in square. आपको पता है ना प्रॉपर्टीज स्क्वायर की कि यहाँ पर क्या होता है, लेंथ ब्रेड्थ ये सभी हमारी क्या होती है, इक्विवेलेंट होती है। इसका मतलब है कि ये अगर 60 मीटर है तो ये वाली साइड भी हमारी 60 मीटर होगी, ये वाली साइड भी हमारी 60 मीटर होगी और ये वाली साइड भी हमारी 60 मीटर होगी। ऑल साइड्स इक्वल होगी। तो जब भी अगर आपको स्क्वायर्स में एक साइड दे दी जाए तो सभी साइड्स हमारी वही होगी, सिंपल सी बात है। और रेक्टेंगल के अंदर लेंथ और ब्रेड्थ अलग होगी, तो ये 80 मीटर है तो हम ब्रेड्थ को 80 मीटर नहीं मानेंगे क्योंकि ब्रेड्थ तो हमारी डिफरेंट होगी ना। तो इसका मतलब है कि हमारी ऑल साइड्स आ गई हमारी 60 60 60। इसका मतलब है कि यहाँ पर हम क्या निकाल सकते हैं, यहाँ पर हम निकाल सकते हैं इस फिगर का perimeter, किसका, स्क्वायर शेप का हम perimeter निकाल सकते हैं। क्लियर है? और यहाँ पर आप डायरेक्टली भी लगा सकते हो, स्क्वायर का जो perimeter होता है वो 4 इंटू साइड होता है, तो आपको साइड गिवन है 60 मीटर, तो 4 मल्टीप्लाई में साइड करिए, मतलब 4 मल्टीप्लाई में 60 करेंगे तो 240 आएगा और 240 क्या होगा हमारा perimeter होगा, और जो 240 आया वही इसका perimeter होगा। क्वेश्चन कह रहा है, क्वेश्चन क्या कह रहा है कि जो perimeter इसका है स्क्वायर का, वही perimeter आपका किसका है, रेक्टेंगल का है। देखिए यहाँ पर कहा गया है ना कि हैव द सेम perimeter, दोनों फिगर्स का perimeter जो है वो सेम है। तो आपको एरिया कैलकुलेट करना है इन दोनों का, तो मैंने आपको स्ट्रेटेजी बता दी कि किस तरीके से इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करना है। चलिए तो हम आंसर करने जा रहे हैं, कैसे करेंगे हम, और पूरी लैंग्वेज लिखनी है आपको प्रॉपर। तो देखो गिवन जो भी है वो आप लिख लीजिए। सबसे पहले mensuration में गिवन का इनका ही खेल है पूरा। तो गिवन देखिए आप क्या है, गिवन है आपको साइड ऑफ स्क्वायर, तो द साइड ऑफ स्क्वायर हम लिख लेते हैं, the side of square equal to कितना दिया हुआ है आपको 60 मीटर, तो हम लिख लेते हैं यहाँ पर 60 मीटर। क्लियर है। और क्या दिया हुआ है आपको, लेंथ ऑफ rectangular field दिया हुआ है, तो हम लिख लेते हैं length of length of rectangular field कितना दिया हुआ है 80 मीटर, ये लीजिए 80 मीटर। ठीक है, अब अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हम कर रहे हैं 80 क्यूब बाय 80 क्यूब, क्या दिया हुआ है आपको, हैव द सेम perimeter, दोनों का perimeter सेम है, तो हम लिख सकते हैं according to question perimeter of perimeter of rectangular rectangular field is equals to perimeter of perimeter of square field, कह सकते हैं ना, स्क्वायर फील्ड, दोनों का perimeter सेम है। तो perimeter ऑफ rectangular field, अगर हम बात करें किसकी, रेक्टेंगुलर फिगर की, कि रेक्टेंगल का हमारा perimeter क्या होता है, तो रेक्टेंगुलर फिगर का हमारा perimeter होता है twice of L plus B, two into L plus B is equals to perimeter of square की अगर हम बात करें तो perimeter ऑफ स्क्वायर क्या होता है हमारा four into side, four into side, simply, है ना। अब देखो twice of L plus B, तो टू इंटू लेंथ अपने को पता है, लेंथ कितनी है रेक्टेंगल की 80 है, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए 80 प्लस ब्रेड्थ पता है क्या, नहीं पता तो बी रखिए, और 4 मल्टीप्लीकेशन में साइड आपको पता है स्क्वायर की, तो स्क्वायर की साइड है यहाँ पर 60 मीटर। क्लियर है। तो देखिए ट्वाइस इंटू एटी प्लस बी, ठीक है, तो ट्वाइस इंटू एट्टी जब हम करेंगे तो कितना आएगा 160, प्लस ट्वाइस इंटू बी करेंगे तो हमारा आएगा टू बी, और फोर इंटू सिक्सटी हम करेंगे तो सिक्स फोर या ट्वेंटी फोर होता है, तो ट्वेंटी फोर एंड एक जीरो था तो टू फोर्टी मीटर। क्लियर है। वन सिक्सटी को हम ट्रांसपोज कर देंगे तो two B is equal to two forty metre, two forty minus one sixty, then answer तो मीटर में आएगा आपको पता है। तो two B is equal to two forty में से वन सिक्सटी माइनस करिए तो टू फोर्टी में से देखो जीरो में से जीरो लेस करेंगे, फिर फोर, फोर में से तो सिक्स जाएगा नहीं, फोर्टीन में से जाएगा तो फोर्टीन कैरी लेंगे, मतलब वन कैरी लेंगे तो फोर्टीन में से सिक्स लेस करा एट। अब देखो इसने कैरी दिया था तो मतलब वन हो गया, वन में से वन जीरो ही होगा तो एटी, तो two B is equal to eighty metre. Then आगे हम और सॉल्व कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है, तो two B is equal to eighty metre, then B is equal to हमारा हो जाएगा एटी डिवाइडेड बाय टू, ठीक है, तो b is equal to हमारा फोर्टी मीटर। क्लियर है बात। तो b हमारा कितना आ गया फोर्टी मीटर। अब हम कैलकुलेट कर सकते हैं क्या, अब देखिए यहां पर हमारे पास में क्या आ गया है, b आ गया है निकल के, ये ब्रेड्थ जो थी ना ये हमारी आ गई है फोर्टी मीटर। अब हम निकाल सकते हैं इनका एरिया, इसका भी एरिया निकाल सकते हैं। देखो इसका तो एरिया पहले भी निकाल सकते थे क्योंकि इसकी सिक्सटी दे रखी थी, थी और एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, Area of square क्या होता है? area square होता है साइड square होता है। साइड का स्क्वायर कर दीजिए, मतलब इसका तो 60 का स्क्वायर हम कर देते पहले शुरू में, तो 3600 निकल जाता। बट प्रॉब्लम यहाँ आती है आपको, यहाँ इसका area कैसे कैलकुलेट करते तो इसका area लेंथ तो दे रखी थी आपको, ब्रेड्थ नहीं दे रखी थी ना, तो ब्रेड्थ के लिए हमने ये पूरा प्रोसेस किया है। क्लियर है? तो ब्रेड्थ हमने निकाल ली 40 मीटर। अब हम इसका area कैलकुलेट कर सकते हैं rectangular field का, तो हम rectangular field का हम area कैलकुलेट कर लेते हैं। तो now now area of rectangular field is equals to, ठीक है, क्या होगा बताओ, तो L into B होता है हमारा रेक्टेंगल का फॉर्मूला area का। तो L में हम पुट करेंगे 80 मीटर और B में हम पुट करेंगे 40 मीटर। Then 80 into forty आप करोगे तो देखो 8 को 4 से मल्टीप्लाई कर लो सिंपल, 3 2 एंड 0 0, 2 का 2 0 है तो 2 0 लगा दो, लेकिन 3 2 0 0 और मीटर square याद रखना। देखो स्पेस नहीं है यहाँ पर, मैं लिख रहा हूँ मीटर square, क्योंकि आपको पता है मीटर और मीटर मल्टीप्लीकेशन में क्या हो जाएगा, मीटर square हो जाएगा। और area हमेशा, मेरे आपने नोट्स देखे होंगे तो area मैंने आपको बताया था, area हमेशा स्क्वायर यूनिट के अंदर निकलता है, उसकी जो यूनिट होती है ना उसको, उसमें स्क्वायर होता है, ठीक है, पावर 2 होती है। और वॉल्यूम जब भी निकालते हैं, जब हम थ्री डी शेप्स पढ़ेंगे अभी आगे, तो थ्री डी शेप्स के अंदर क्या होता है, वॉल्यूम निकलती है और वॉल्यूम हमेशा क्यूब में निकलती है। क्लियर है? तो ये मीटर square. और अगर आपने नोट्स की वीडियो नहीं देखी है तो ध्यान से देखना, हर एक चीज़ मैंने वहाँ पर फार्मूलाज डिराइव किए हैं, हर एक चीज़ मैंने आपको वहाँ पर समझाई है। अब देखो area निकल गया है हमारा rectangular field का 3200 मीटर square. अब हम किसका निकाल लेते हैं, area ऑफ, एंड हम कर लेते हैं area of square field, area of square field, area of square field क्या निकलेगा हमारा, देखते हैं, यहाँ कर रहा हूँ मैं नीचे, ठीक है। Area of square field, area of square होता है साइड square, और साइड square बोले तो साइड कितनी है, 60 मीटर है, और 60 मीटर का square जब हम करेंगे तो कितना आएगा, 360। देखो 6 का square कर लीजिए, 36 होता है, और 0 वन टाइम्स है तो बाहर कितना आ जाएगा, डबल जीरो हो जाएगा, और मीटर square में आएगा, याद ध्यान रखना, ठीक है, मीटर है ना, मीटर square हो जाएगा ये, तो 3600 मीटर square. अब कंपैरिजन करिए दोनों का, 3200 बड़ा है या 3600 बड़ा है, तो आप कहोगे सर 3600 बड़ा है। और 3600 किसका है, हमारा area of square है। area of square होने का मतलब है कि कौन बड़ा हुआ हमारा, सिंपल सी बात है, हमारा स्क्वायर फील्ड बड़ा हुआ। तो हम कह सकते हैं कि 3600, therefore 3600 meter square is greater than 3200 meter square. Hence, hence area of square field is larger. Area of Square field is larger. बस इतना सा आपको करना है। क्लियर है बात? तो इस तरीके से इन क्वेश्चंस को आपको सॉल्व करना है। पूरा खेल स्ट्रेटेजी का है, हर एक फार्मूला आपको याद रहना चाहिए। अगर आपको फॉर्मूलेज याद है, आपको फॉर्मूलेज बनाने आते हैं, तो आप इजीली इन चैप्टर्स को आप कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली है। क्लियर है? तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे कि अपकमिंग वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.